अब बात करते हैं उतरप्रदीश की जहां व्रिध्णवन में भारत को हिंदू राश्ट्रक होशित कराने और जिहाद साथ ही आतंकुबात को भारत के साथ साथ विश्वकी ध распwritten से उखारने के उधेशे से धर्म की नगरी वरंदावन मेश अनिवार को हिंदू राष्ट्र विजय यात्रा का संकल्प लिया गया पैतरी के साथ गौरी का पूजन कर हिंदू राष्ट्र विजय यात्रा का संकल्प लिया गया इसके साथ ही समासेवी डॉक्टर लक्ष्मी गौतम को महा मंदलेश्वर की उपाधी से सुशोबित किया गया पीठा धिश्वर आचार महा मंदलेश्वर महांत धर्मे निगरी को स्वामी ने बताया कि हिंदू राष्ट्र विजय यात्रा का प्रारंभ आगस्त माहमी द्वारिकाधीस मंदेर द्वारिका गुजरात के साथ ही भारत के सभी प्रदेसों में एक साथ होगा इस यात्रा में सामिल साधू संत वा हिंदू संगठन 7 नमबर 2022 को 100 करोड हिंदू तुवादी जनता का समर्थन पत्र लेकर संसत भवन दिली पहुचेंगे जहां प्रदान वंतरी नरेंद्र मोदी को पत्र सौपा जाएगा वराक 24 न्यूस के लिए मतुरा से विनेत कुमार की रपोर्ट पत्र सौपा जाएगा और इस यात्रा का संकल्प है वह जिहाद और आतंकवाद को भारत की भूमी ही नहीं पूरे विष्ट की धर्ती से समाप्त करना है इसलिए आज हमने सनातन संस्किर्ति के प्रती गव गंगा गीता गौरी और गैतरी का पूजन कर यह संकल्प लिया है और पहले 12 मार्च 2022 से यहाँ जो स्रीराम महा या जो अनवरत चल्दा है वहाँ भवन करके इस कार्यों को पूर्ट करने भी इस वर से कामना की गई है पूर्षित किया गया इसमें अखाड़े की राष्ट अजय श्री नानक चंद को स्वामी जी मौजुद रहे लशी मौतुम जी बताएंगे आपको आज महमेंदर सर्फ पूर्षित किया गया आपको अखाड़ा से क्या गए आप इसकी वार्ट है कि हमारा भारत एक हिंदू जंगा और गव माता उनका यहां फूजन किया गया और मुझे की शंकराचार सनातन दश्नाम अखाड़े से जो आज महमंदरेश्वर की उपादी दी गई है या जो जिम्मेदारी दी गई है मैं इस जिम्मेदारी को और इस पद की गरिमा को बनाई रखने के लिए हमेशा प्रयास करूँगी बैसे भी सनातन संस्क्रती हमारी एक आस्था का विश्य है और मैं हमेशा से जुड़ी रही हूँ परन्तों आज एक पद और एक जिम्मेदारी का एक भार मेरे कंदों पर आया है तो मैं यहां मंदिर में शिप महिश्वर द्हाम में जो एक बहुत ही पवित्रि स्थल है यहां इस संक्रत लेती हूँ कि अपने भारत वर्ष में ही नहीं विश्य में हमारे हिंदुत का डंका बजेगा और हिंदुत की जो बिजय यात्रा का शुवारम और जो संक्रत लिया गया है उसमें हमारी बिजय हूँ